Hi guys, welcome back to my channel Richa Mehra shorts. और आज मैं आप लोगों के लिए नई recipe लेके आ गई हूँ। अभी विंटर का सीज़न है, इसलिए मटर बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो आज हमारी recipe है आलू मटर की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन सब्ज़ी होती है। विंटर के टाइम हर किसी के घर में आलू मटर की सब्ज़ी तो बनती ही है। तो यहाँ पे मैंने मटर छील लिया है जितनी क्वांटिटी में मुझे चाहिए, और यहाँ पे लिया है मैंने 3 आलू। आलू को मैंने पील ऑफ कर लिया है और मैं इसे छोटी छोटी शेप पे काट रही हूँ। आप चाहें तो आलू की शेप अपने हिसाब से बड़ी भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि आलू भी बहुत अच्छी तरीके से कट चुके हैं। आलू और मटर को हम अच्छे तरीके से वॉश कर देंगे। मैंने वॉश करके साइड में रख दिया है। अब करेंगे हम सब्ज़ी के तड़के की तैयारी। तो यहाँ पे लिया हुआ है मैंने एक प्याज, 2 छोटे छोटे टमाटर, 3-4 कच्ची मिर्ची और लिया है कड़ी पत्ता। प्याज को हम बहुत ही ज़्यादा बारीक कट करेंगे। प्याज आपसे जितना भी बारीक हो सके आप उतना बारीक प्याज को कट कर लीजिए। फिर इसी तरीके से मैं मिर्ची और टमाटर को भी कट कर लूँगी, एकदम ही ज़्यादा बारीक बारीक। टमाटर और प्याज को बारीक कट करने का ये फ़ायदा होता है कि जब हम इसे फ्राई करते हैं तो ये बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाता है, और जितना ज़्यादा आप बड़ा कट करेंगे उसको फ्राई करने में उतना ही ज़्यादा टाइम लगेगा। तो गाइज़, हमारे तड़के का सामान रेडी है। तो सबसे पहले हमने रख दिया है गैस पर कढ़ाई, और अब मैं इसमें डालने लगी हूँ ऑयल। जब भी आप कोई भी तरी वाली सब्ज़ी बनाएं तो उसमें आप ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखें, क्योंकि जो तरी वाली सब्ज़ी होती है उसमें ऑयल के कारण ही बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने डाल दिया है इस पे जीरा, सरसों, और जब जीरा और सरसों तड़क गया है तब मैं उसमें डाल रही हूँ प्याज, करी पत्ता और मिर्ची, जो कि मैंने पहले से ही कट करके रखा था। अब हम प्याज को ऑयल में बहुत ही अच्छे से फ्राई करेंगे। प्याज जब थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा उसके ऊपर हमें डालना है अदरक और लहसुन का पेस्ट, और पेस्ट को भी प्याज के साथ बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है। जब प्याज का कलर हल्का सा ब्राउन होने लगे तो हम आलू और मटर प्याज पे डाल सकते हैं। आलू और मटर डालने के बाद हमें प्याज के साथ बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है और 5 मिनट के लिए ढक के रख देना है।
जिससे कि आलू और मटर प्याज के साथ बहुत ही अच्छे से मिल जाए। उसके बाद ही हम इस पे मसाले डाल पाएंगे। तो मैंने ढक के रख दिया है। अब सब्ज़ी को रखे हुए 5 मिनट हो चुका है, तो अब हम इस पे एक एक करके मसाले डालते जाएंगे। तो हम सब्ज़ी पर डालेंगे मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और नमक। ये सारे मसाले मैं एक साथ ही डालूंगी। अगर आपने मेरे पुराने रेसिपीज़ वीडियोस देखे हैं तो मैंने उस पर कहा है कि सभी मसालों का अपना एक फ्लेवर होता है, अपना एक टेस्ट होता है, जो कि ऑयल में अच्छी तरीके से फ्राई होने के बाद ही आता है। इसलिए मैं सारे मसाले एक साथ ही डाल देती हूँ, जिससे कि सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आने लग जाता है। तो सभी मसाले सब्ज़ी में डालने के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से मिलाना है। मसालों को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद ढक के रख देना है, क्योंकि सब्ज़ी के लिए मेन होता है कि जो कच्ची सब्ज़ी होती है वो पकी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आलू अच्छी तरीके से पका होना चाहिए, इसीलिए हम इसे अच्छे से ढक के रख देंगे और थोड़ी-थोड़ी देर में चेक करते रहेंगे कि आलू पका है या नहीं पका है। तो आप देख सकते हैं कि मसाले भी सब्जियों के साथ अच्छे से फ्राई हो रहे हैं और सब्ज़ी का कलर भी आ रहा है। जैसे ही आपको लगे कि आलू पक चुका है तो आपको डाल देना है इसमें टमाटर। टमाटर डालने के बाद भी आपको सेम प्रोसेस करना है, आपको सब्ज़ी के साथ अच्छे से टमाटर को मिला देना है और 5 मिनट के लिए ढक के रख देना है, जिससे कि टमाटर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और गल जाएगा। अगर आप मसाले वाली सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो टमाटर गलने के बाद आपकी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। और यहाँ पे बनाने वाली हूँ मैं तरी वाली सब्ज़ी, इसलिए जब टमाटर पूरी अच्छे तरीके से गल जाएगा तो मैं इस पे डाल दूँगी पानी। तो यहाँ पर टमाटर अच्छी तरीके से गल चुका है, अब मुझे डालना है इस पे पानी। मैंने लगभग सब्ज़ी में 2 ग्लास पानी डाला हुआ है। 2 ग्लास पानी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि सब्ज़ी अभी थोड़ी देर और पकेगी पानी डालने के बाद, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला है। पानी डालने के बाद मैं ढक के रख दूँगी सब्ज़ी को। अब मैं चेक करूँगी कि सब्ज़ी बनी है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि जो मैंने पानी डाला था वो बन चुकी है अब तरी और बहुत ही अच्छे से उबल रही है। तो गाइज़ हमारी आलू मटर की सब्ज़ी हो चुकी है रेडी और आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी में कलर भी कितना ज़्यादा अच्छा आया है और खाने में भी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर आप लोगों को ऐसी easy recipes चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Bye guys.